वेलकम टू अलोफ यो ऑफ दे जेनरल साइन्स स्पेसल क्लास जेनरल साइन्स स्पेसल क्लास में आपनों का स्वागत है चाहे आप SSC CDL की प्रिप्रेशन कर रहे हों CPOP, CHSL की या MTS की या जो लोग RRB, NT, PC की भी प्रिप्रेशन कर रहे हैं सारे लोगों के लिए topic बहुत important topic है, यह है biology का lecture 33, इस वीडियो में हम देखेंगे जो nutrition का topic था, portion का, उसमें दूसरा topic था, fat and protein, इसमें यह दोनों छोटे-छोटे topic है, fat and protein, तो इसको हम पूरा का पूरा कबरब करेंगे, जो लोग मेरे paid course को join कियो होंगे, उनको पूरा का lecture 1 से लेकर के lecture 32 तक मिल गया होगा, और PDF notes भी उनको directly मिल गया होगा, क्योंकि मैंने already provide कर चुका हूँ, और जो लोग मेरे paid course को join करना चाते हैं, तो इस वीडियो के last में आपको पूरा process बताया गया होई, कैसे आप years course को join कर सकते हो, general science course को, तो देर नहीं करते हुए, मैं start करते है देखे, fat, fat को हिंदी में बोलते हैं, वसा या इसी का another name है, lipid, देखे, तो पहला सबसे पहला चीज की fat मिलकर किस से बना है, तो fat is made of carbon, hydrogen और oxygen, जो fat है, यानि जो वसा है, वो किस से मिलकर बना है, carbon से, hydrogen से, और oxygen से, C for carbon, H for hydrogen, hydrogen, और O for oxygen, तो fat किस से मिलकर बना है, carbon, hydrogen और oxygen, या question पूछा जा चुका है, तो वसा किस से मिलकर बना है, carbon, hydrogen और oxygen, second चीज, जहां भी carbon और hydrogen की बात आए, carbon और hydrogen, तो वो कौन सा compound कहलाता है, तो वो कहलाता है, organic compound, organic compound को हम हिंदी में बोलते हैं, carbonic yogi, आप खुछ सोचो, जिस तरह से fat में carbon, hydrogen और oxygen है, तो carbon और hydrogen से जो compound बनते हैं, वो कहलाते है, organic compound, तो इटीज आलसो का डैश, organic compound, डैटीज, इसको हम fat है, जो वसा है, उसको हम carbonic yogi भी बोल सकते, अब बात आती हैं, आपर question पूछा जाता है, कि एक gram fat से कितनी calorie energy मिलती है, तो एक gram fat से 9.3 kilo calorie energy मिलती है, यानि कि 1 gram fat gives the 9.3 kilo calorie, ठीक है, तो यह important data यह push भी दिया जाता है, उसी तरह से अगर मैं बात करूँ, 1 gram carbohydrate जो हम पढ़ चुके हैं, 1 gram carbohydrate से कितनी energy मिलती है, तो वो मिलता है 4.0 kilo calorie energy, ठीक है, तो आप से कभी भी पूछा जाए, कि fat जो है, कितनी energy देता है, तो 1 gram fat gives the 9.3 kilo calorie approximate, उसी तरह से 1 gram carbohydrate, जो टॉपिक हम पढ़ चुके हैं, उससे कितनी energy मिलती है, तो 4.0 kilo calorie, अब next हमारा आगे point आता है, कि जो हमारा वसा है, यानि fat है, वो कौन-कौन से source से मिलता है, कौन से source हम fat ले सकते हैं, तो oil, यानि कि तेल, घी, बटर, ETC में क्या मिलता है, बहुत ज़्यादा मात्रा में fat यानि कि वसा मिलता है, ठीक है, यहां तक तो अब सारे लोग जानते ही होंगे, कि वसा किसे, अगर oily समान खाओगे, तेल खाओगे, जिसमें oily foods हो, तो उसके अंदर क्या मिलता है fat, घी खाओगे तो आपको fat मिलेगा, बटर खाओगे तो इसमें ज़्यादा मात्रा में क्या मिलता है वसा, अब बात आती है कि fat जो है, वसा जो है क्या करता है, तो it gives the protection, ये हमारी body का सुरच्छा देने का काम करता है, यानि वसा हमारी body को सुरच्छा देने का काम करता है, अगर English Terms में बात करें, तो it gives the protection of our body, यानि हमारी body को protection सुरच्छा देने का काम कौन करता है, तो वो करता है फैट, I hope यहां तक आपको समझ में आ गया हो, चलिए, वहीं ची मैंने बताया था कि example source है, उसका oil, घी, butter, etc खाओगे तो क्या होगा, हमें फैट मिलेगा, यानि वसा मिलेगा, अभी मैंने बताया था कि वसा करता क्या है, फैट करता क्या है, it gives the protection of our body, हमारी बो कोई person है, लो मैं इस तरह से एक person मना रहा हूँ, यह person इस तरह से slim है, ठीक है, slim का मतलब इसका जो पेट है, वो लिकला नहीं हुआ है, अगर यह बहुत ज्यादा मात्रा में हैट यूज कर रहा है, यानि ओली चीज़े खा रहा है, तो इसका पेट जो है, यह person है, इसका जो इस तरह से मैं diagram actually रुख जाएए, मैं diagram के coding समझाना चाहता हूँ आपको, diagram मेरे को बना लेने दिए हो, ऐसे जरूवत नहीं है diagram की, लेकिन आपको समझाने के लिए मैं इस तरह से बना रहा हूँ, एक person है, दूसरा person है, ठीक है, दो person है, first person और second person, first person की जो body है, जो उसका पेट है, यह slim है, यानि slim का मतलब यह मोटा नहीं हुआ है, लेकिन दूसरा person क्या है, बहुत ज़्यादा मात्रा में fat use कर रहा है, यानि की oily चीज़े खा रहा है, घी काफी खा रहा है, बटर खा रहा है, तो उसका देखोगे कि जो उसका tone होता है, उसका पेट जो होता है, वो इस तरह फूल जाता है, अगर मैं बात करूँ तो इस तरह से फूल जाता है, इस तरह से उसका पेट लिकलना start हो जाता है, तो इसी को हम क्या बोलते है, मोटापा, मोटापा, यानि इसी को हम बोलते है है फैटी ठीक है अगर आप जादा मात्रा में ओयल घी या बटर का यूज कर रहे हो तो आपको फैट जादा मिलेगा वसा की वज़ा से हमारा ये जो क्या होता है जिसको हम बोलते हैं हिंदी में लेमन लेंगोज में कि आपकी चर्वी बढ़ती जा रही है यानि कि फैट जो ह कि आमें सुरच्छा देने का प्रदान करता है तो जो भी हमारे पास बाहर की जो हमारे पास बाहर से कोई भी इनसुलेटिंग यानि उसमा रोधी हो जाता है इससे जो है हीट बहुत जल्दी रिलीज नहीं होती क्योंकि ये सुरच्छा दिने काम करता है इसलिए आपने देखा होगा जो मोटा परसन होता है जिसकी तोन लिकली होती है उसको हीट यानि की गर्मी बहुत जादा फिल होता है as compared to thin person जो पतला परसन है और एक मोटा परसन ह तो मोटा वाला परसन को क्या होता है गर्मी जादा फिल करता है क्यों क्योंकि ये क्या है उसके उपर क्या है चर्भी चड़ते चली गई यानि फैट यानि वसा चड़ते चला जाए जिसकी वज़ा से अंदर का जो हीट है वो बाहर पूई तरह से रिलीज नहीं हो पाता है इसकी वज़ा से उस फैटी वाले परसन को यानि मोटे वाले परसन को गर्मी जादा फीलोगी है अब यहाँ पे एक चीजे और मैं समझाना चाहूंगा देखे जो हमारा human heart होता है इस तरह से human heart होता है मैं पढ़ा चुका हूँ human heart तो उस तरह से एक tube इस तरह से निकला होता है इस tube को हम बोलते हैं coronary artery ठीक है यह इससे क्या होता है blood यहाँ से flow हो रहा है तो यहाँ पे अगर जो person मोटा होते जाता है तो वहाँ पे यहाँ पे एक layer जमते जाती है जिसकी वज़ा से उस person की जो भी मोटा person होता है अब देखे उसको BP यानि blood pressure उसका जल्दी high हो जाता है इसका पीछे region क्या है वो भी ची मैं बता रहा हूँ कोई भी मोटा person है जो fatty person है यानि कि जो मोटा person है मोटा प्या वाला person है उसको उसकी BP बहुत जल्दी high हो जाती है उसके पीछे region क्या है दिखी हमारा heart क्या करता है blood को flow कराएगा यहां से chamber होते हैं अलग-अलग उसमें क्या होते हैं blood flow होते हैं ठीक है अगर blood यहां से flow हो रहा है तो आप पढ़े होंगे physics terms में क प्रेसर क्या होता है force upon area प्रेसर यानि कि बल upon छेत्रफल अब देखो जो मोटा person है जो हैट वगरा खा रहा है तो उसकी वज़ासे यहां पे इसकी layer यहां पे जो ट्यूब की यहां पे बढ़ती जाती है जिसकी वज़ासे तेखो area अब जो blood flow होने का area है वो कम हो गया जैसे area घटेगा तो blood flow होने के लिए force जादा लगेगा तो force अगर जादा लगेगा तो pressure क्या होगा बढ़ेगा जिसकी वज़ासे जो मोटा person होता है उसकी BP अगर pressure बढ़ेगा blood में तो blood pressure होगा और blood pressure उसकी person की क्या हो जाएगी? तो जो मोटा person है उसको BP का मरीज बहुँ जल्दी बनता है और उसकी BP जो है blood pressure जो होता है वो बहुँ जल्दी हाई हो जाता है और जो मोटा person होता है उसको और एक दिक्कत आती है कि जो इसको heart attack की probability क्या होती है बहुँ जादा हाई हो जाती है कि उसको heart attack आने की probability as compared to normal person जो person slim है, thin है, उससे ज़्यादा heart attack आने की probability मोटे person में देखी गई है, तो ये चीजे आपको समझ में आनी चाहिए, अब देखिए, आपको समझने में आ गया होगा, कि जो मोटा person होता है, उसकी BP यानि की blood passer high हो जाता है, उसको heart attack आने की probability high होती है, अब बात आती है, जैसे आप मा condition में होते हैं, fasting यानि की वरत रखते हैं, जो लोग कुछ दिनों के लिए, मालो 5 days के लिए उन्होंने fast रखा, तो वो कुछ खाते पीते नहीं है, निर्जला वरती ये वगरा, तो आप खुछ सोचो, उस time पे energy कौन देता है, आप बाहर से कुछ तो खा नहीं रहो, तो यान source of energy कौन सा हो जायता है, तो वो होता है, फैट, देखे, लिखा गया है, main source of energy in fasting condition, वरत के समय वरत की condition में, जब आप भूखे रहते हो, 10 दिन तक कोई वरतन भूखा है, तो उस condition में, उसका main source of energy, यानि उसको उरजा देने का का में स्रोथ कौन है, तो वो है फैट, यानि की वसा, I hope यहां तक आपको फैट के बारे में समझ में आ गया होगा, exam point of view से इतना ही important था, जो मैंने फैट के बारे में पढ़ा है, अब हमारा next आता है, protein, protein, protein को हिंदी में भी protein ही बोलते हैं, तो next topic है protein, जिस तरह से हमने कार्भो हाइडरेट के बारे में पढ़ा कि यह किस से मिलकर बना है, जिस तरह से हमने पढ़ा फैट के बारे में किस से मिलकर बना है, उसी तरह से अब हम पढ़ेंगे protein, protein किस से मिलकर बना है, यह भी क्या है एक nutrition का ही part है nutrition यानि की portion जो topic चल रहा है उसका ही part है ठीक है हमने पढ़ा था पहले में carbohydrate दूसरा fat या lipid third आपको मैंने पढ़ाया था protein and fourth हम पढ़ेंगे vitamin तो ये third topic चल रहा है nutrition का जिसको हमने नाम दिया है protein protein किसे मिलकर बने होते हैं carbon, hydrogen, oxygen और nitrogen C4 carbon, H4 hydrogen, O4 oxygen और N4 nitrogen तो आपसे बोला जाएगा कि protein किसे मिलकर बने होते हैं तो protein carbon, hydrogen, oxygen और nitrogen से मिलकर बने होते हैं तो it is made of carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen I hope आपको समझ में आ गया अभी मैंने आपको बताया था जिस compound जो भी है अगर carbon, hydrogen, oxygen से मिलकर बन रहा है carbon, hydrogen की मात्रा है उसमें तो वो जो compound कहलाएगा वो क्या कहलाएगा organic compound organic compound जिसको हिंदी में बोलते हैं carbonic योगी तो protein भी क्या है एक organic compound है क्योंकि ये carbon, hydrogen, oxygen और nitrogen से मिलकर बना है तो it is also the organic compound यह एक क्या है carbonic योगी compound है अब देखिए हमने अल्रेडी आपको पढ़ाया था कि 1 gram carbohydrate कितना kilo energy approximate देता है तो वो देता है 4.0 kilo calorie approximate energy देता है उसी तरह से मैंने पढ़ाया था कि 1 gram है ये कितना kilo calorie देता है तो वो देता है approximate 9.3 kilo calorie तो उसी तरह से अगर मैं बात करूँ 1 gram protein कितना energy provide कितना kilo energy provide करता है तो वो variation होता है 4.1 से 4.3 kilo calorie और ये सारे approximate data है ठीक है क्योंकि ये अलग-अलग जो अगर कोई healthy person है उसमें थोड़ा सा different आएगा उसमें different आएगा तो ये approximate value है तो उसी तरह से देखो 1 gram protein जो है वो कितनी kilo calorie energy देगा तो 4.1 से 4.3 kilo calorie देखो वहीं ची मैंने यहां पर लिखवा चुका हूँ I hope यहां तक समझ में आ गया होगा यानि इंग्लिस में अगर बात की जाए तो 1 gram protein gives the 4.124.3 kilo calorie energy अब आब आता आती है कि proteins जैसे हमारे पास आपने पढ़ा होगा कि fat जो है हमारी body को protection देने का काम करता था तो protein क्या करता है हमारी body के लिए तो protein हमारी body के लिए repairing and growth that is the main function of protein यानि protein हमारी body को हमारी कोई भी part मालो की कोई भी चीज हलका फुलका damage हुई है उसको repair करने का काम और हमारी body को growth देने का काम कौन करता है तो वो काम करता है प्रोटीन इसलिए मैंने लिखा हूँ repairing and growth that is the main function of protein आपको समझ में आ गया अब जो repairing करने का काम करेगा और growth भी करने का काम करेगा तो ये इसलिए that's why it is also called as the building block of the body हमारे सरीर का building block किसे बोला जाता है protein को क्यों क्योंकि ये हमारी body के कोई भी part अगर मालोग खराब हो रहा है उसको repairing करने का भी काम करता है और हमारी body को growth देने का भी काम कौन करता है protein करता है that's why it is also called as building block of the protein अब यहाँ पे बात आती है protein किसे मिलकर बने होते हैं देखो protein किसे मिलकर बने होते हैं तो protein जो है amino acid यह question exam में पूछा जा चुका है आपके SSC exam में CGL exam में CPO exam में कि protein किसे मिलकर बने होते हैं तो protein are made of of amino acid यारφlı aminoamilas मिलकर की क्या बने होते हैं protein बने होते हैं यहाँ पे मैंने लिखा भी हूँ पॉइंट को protein are made up of amino acid protein किस से मिलकर बने होते हैं amino acid से मिलकर बने होते हैं और यह तो मैं already बता चुका हूँ कि 1 gram fat कितना kilo energy देगा 9.3 kilo calorie energy 1 gram protein कितना kilo calorie देगा approximate 4.1 से 4.3 kilo calorie energy 1 gram carbohydrate कितना kilo energy देगा approximate 4.0 kilo calorie energy तो यह मैं already आपको दे चुका हूँ और इसकी PDF notes मैं already आपको provide कर चुका हूँ तो आप video को देखते जाएए उसकी according आप PDF notes को दो बार read कर लिजे that is more than enough आपको remember हरी point याद आ जाएगा चलिए अब बात आती है अभी हमने पढ़ा कि जो protein है किस से मिलकर बना होता है amino acid amino acid को मैं sort form में लिख रहा हूँ amino acid बहुत सारे amino acid से मिलकर बना होता है amino acid a का मतलब क्या है a dot a का मतलब amino acid मैंने sort form में लिखा है तो protein किस से मिलकर बने होते है amino acid तो बहुत सारे amino acid से मिलकर क्या बने होते है प्रोटीन मिलकर बने होते हैं तो आप देखो अमीनो एसिड की क्या बन रही है चेन बन रही है न तो इसको ये क्वेशन इजाम में पूछा गया था क्या पूछा गया था कि चेन ओफ अमीनो एसिड इज यानि कि अमीनो अमलों अमीनो होते हैं क्या एमीनो एसिड से मिलकर बने होते हैं प्रोटीन तो यहां पर यह चेंज कर लिजेगा यहां चेंज नहीं होगा चेंज मतलब स्रिंखला CH-A-I-N chain of amino acid मैंने यहां पर लिख चुका हूं chain of amino CH-A-I-N chain in amino acid यानी कि amino amino की स्रिंखला क्या कलाई जैसे इस तरह से chain बनते जा रहा है तो वह कहलाएगा प्रोटीन क्यों कि प्रोटीन किसे मिलकर बने होते हैं amino acid तो यह question आपके SSC exams में पूछा गया था ठीक है और बहुत सारे government exam में पूछा गया था अब बात आती है देखिए हमने कहा कि protein amino acid amino acid बहुत सारे amino acid से मिलकर बने होते हैं तो मैंने अगर आपने देखा होगा मेरा biology का past lecture इससे पहले जितने भी मैंने 1 to 30 to provide किया हूं तो मैंने एक बार थोड़ा सा polymer के बारे में बढ़ा रहे था कि जो चीज बार बार repeat करके बनाई जात यह भी question आपके CPO के paper और CGL के paper में पूछा जा चुका है कि protein इजे option दिया गया था each a polymer of amino acid कौन जो है amino acid जो कौन ऐसा blank अस्थान दिया गया था कि amino acid यानि protein अमलों का क्या है बहुलक है यहाँ पे option दिया गया था कि blank अस्थान दिया गया था each a polymer of amino acid कौन ऐसा चीज़ कौन ऐसा nutrition है जो polymer है amino acid का तो वो कौन है protein यानि protein अमलों का polymer यानि की बहुलक है protein amino का क्या है बहुलक है यानि protein इजे polymer of amino acid अब यहाँ तक आपको समझ में आ गया अब दिखिए कुछ चीज़ें आपको मैंने already discuss कर चुका हूँ कि enzyme enzyme क्या होता है मैंने already आपको बताया था past lecture में भी और यह मैं बोला था कि CPO के paper में भी पूछा जा चुका है enzyme में कैसा substance होते हैं जो rate of reaction को increase कर देते हैं यानि enzyme में कैसा substance होते हैं अभिक्रिया के दर को बढ़ा देते हैं इसके opposite catalyst c-a-t-a-l-y-s-t catalyst अगर आपने थोड़ा बहुत 11-12 पढ़ा होगा तो catalyst आपने देखा होगा कि catalyst क्या करते हैं rate of reaction को यानि अभिक्रिया की दर को बढ़ा भी देते हैं और घटा भी देते हैं इसलिए catalyst दो type के होते हैं एक होता है positive catalyst और दूसरा होता है negative catalyst लेकिन enzyme जो क्या होते हैं enzyme एक ऐसा सबस्टांस ऐसा पदार्थ है जो rate of reaction को हमेशा क्या करता है increase कर देता है यानि अभिक्रिया की दर को बढ़ा देता है लेकिन catalyst rate of reaction को increase भी करेंगे अभिक्रिया की दर को बढ़ाएंगे भी और घटा भी सकते हैं that's why catalysts are two types that is positive catalyst and that is negative catalyst थीक है enzyme आपको पता चल गया enzyme एक ऐसा सबस्टांस होते हैं जो rate of reaction को increase कर देते हैं फिर मैंने आपको बताया था कि enzyme किसे मिलकर बने होते हैं enzyme are made up of protein protein से मिलकर क्या बने होते हैं enzyme यह question CPO 2018 का जो paper हुआ था उसमें पूछा जा चुका है और यह मैंने आपको cell वाले topic में यह line statement लिखवाया था और मैंने बोला भी था कि यह question आ सकता है और यह CPO 2018 में पूछा गया था ठीक है enzyme किसे मिलकर बने होते हैं protein से मिलकर बने होते हैं एक और enzyme को बोला जाता है enzyme क्योंकि क्या है enzyme एक catalyst की तरह काम कर रहा है वह भी positive catalyst that's why enzyme is also called as biocatalyst enzyme को जैव उत्प्रेरक भी कहा जाता है जिस तरह से catalyst rate of reaction को increase कर देते हैं I hope यहां तक आपको situation जो है protein के बारे में आपको समझ में आ गया होगा अब जिस तरह से हमने पढ़ा था fat में fat यानि वसा या आपने अभी मैंने इसी topic में पढ़ाय था lipid के बारे में तो मैंने वहां पर बताया था इसका source क्या है source यानि मैंने बताया था कि oil यानि घी oil के बाद घी के बाद मैंने बताया था butter यह सब खाओगे तो क्या मिलेगा protein sorry fat यानि वसा मिलेगा तो यह तो वहीं ची लिखा गया enzyme also known as biocatalyst enzyme को जैव उत्रे रख भी कहा जाता है अब source of protein क्या है यानि protein के स्रोथ क्या है तो यह protein के स्रोथ पहला है algae यानि algae मतलब होता है सेवाल और वो सेवाल का नाम है espirulina यह question पूछा गया कि espirulina अलगी से क्या मिलेगा हमें तो protein मिलेगा एक ऐसा सेवाल जिसको नाम है espirulina उससे हमें क्या मिलता है यह भी क्या है protein का अच्छा स्रोथ है good source of protein यानि protein का अच्छा स्रोथ है तो और protein के source क्या है स्रोथ क्या है soya bean खाओगे तो protein मिलेगा अंडा खाओगे तो protein मिलेगा और डाले different different type के डाल खाओगे भी तो आपको protein मिलेगा इसलिए आप छोटे होंगे तो देखना एक बार आपकी मम्मी जो है बोलती है बार बार की डाल ज्यादा से ज्यादा मात्र और क्या होता है ग्रोथ होता है इसलिए बोला जाता है कि ज्यादा से ज्यादा मात्रा में डाल खाना स्टार्ट करो अब बात आती है कि आपकी protein की कमी हो जाए ठीक है protein की कमी से जो रोग होता है जो डीजीज होता है तो दो डीजीज होते हैं दो रोग होते हैं एक होता है क क्वासर कोर, जिसको हिंदी में बोलते हैं क्वासर कोर, और दूसरा होता है मेरासमस, हिंदी में भी उसको मेरासमस करते हैं, अगर प्रोटीन की कमी हो जाए, तो उससे दो रोग होने की संभावना होती है, क्वासर कोर एंड मेरासमस, ये दो रोग होते हैं किसे प्रोटीन की कमी से अब बात आती है प्रोटीन की कमी हो जाए तो हमारी बोडी को क्या एफेक्ट पड़ेगा अगर प्रोटीन की कमी हो जाए तो हमारे मानो सरीर पे हमारा मानो सरीर क्या हो जागा दुबला पतला आप दिखोगे आपकी ग्रोथ प्रोपर वे से नहीं हो पाएगी कुपोशन का सिकार हो गया जिसको हम इंगलिश में बोलते हैं माल नूट्रेशन तो आई होप यहां तक पता चल गया कि अगर प्रोटीन की कमी हो तो उसके दो रोग होते हैं क्वासर को और प्रोटीन की कमी से बैक्टी दुबला पतला हो जाता है ग्रोथ प्रोपर नहीं हो पाती है उसकी मसल सभीक ती आनिमान स्केसियां में कमजोरी आ जाती है इस कंडिशन को हम बोलते हैं कुपोशन जिसको इंगलिश में बोला जाता है माल नूट्रेशन आई होप यहां पे साइन्स वाले टर्म्स में भी पढ़ा चुका हूँ जब मैं साइन्स वाले टर्म्स लेक्चर बायो का वन से सेवन पढ़ाया था उसमें पढ़ाया था इसकी में जो प्रोटीन मिलता है उसका नाम क्या है यह मैं पढ़ा चुका हूँ तीत यानि दात में जो प्रोटीन मिल उसे बोलते हैं गलूटेन, उसका नाम क्या है? गलूटेन, दूध में जो प्रोटीन मिलता है, उसको बोलते हैं केसीन, और बाल या नाक खुन, हेयर या नेल्स में जो प्रोटीन मिलता है, उसको बोलते हैं केरेटीन, ठीक है? अब बात आती है, आप देखो, तो क्या आपको बताया कि जो बाल है, हेयर है, या नाखुन है, उसमें क्या, केरेटीन प्रोटीन मिलता है, तो क्या, उसको खाएंगे तो हमें क्या मिलेगा, तो ये खाने से हमारी बोडी का कोई फ्यक्ट नहीं मिलेगा, इसके लिए, इसको हम क्या बोलते हैं, डेड प्रोटीन बोलते हैं, क्योंकि यह जो आपकी रोटीन प्रोटीन आप अगर हेयर खाते हो नेल खाते हो तो आपकी हमारी जो बोडी का डाइजेशन सिस्टम होता है हमारी बोडी इसको इस वाले प्रोटीन को डाइजेस्ट नहीं कर पाती है that's why हम इसको नहीं खा सकते हैं. मिल्क हमारी बोडी को हमारी बोडी डाइजेस्ट कर जाती है यह हमारी बोडी डाइजेस्ट कर जाती इसलिए खाते है, अब ऐसा थोड़े न क्य offensive इसको खाओगे भी रेसम खाओगे तो हमारी बोडी क्या है? डाइजेस्ट नहीं कर पाएगी, तो इस तरह से आपको समझ में आ गया, उसके लिए आप सोयाबीन खा सकते हो, अंडा खा सकते हो, जेहुं खा सकते हो, लेकिन आप कोई माइन में यह मत सोचना, कि hair और nails खाना इस्टार्ट परोगे क्योंकि जो आपकी routine protein मिलता है वो dead protein होता है क्योंकि हमारी body उसको digest नहीं कर पाएगा आप nail खाओगे आपकी body digest कर पाएगे आपकी body पाचन कर पाएगे नहीं कर पाएगे that's why जो भी चीज़े हमारे body digest नहीं कर पाएगे उसको dead protein के नाम से बोल सकते हैं तो यहां तक आपको पूरा का पूरा situation आपको समझ में आ गया होगा fat के बारे में हमने पूरा का पूरा बताया and protein के बारे में जो आपके exam point of view से important points थे सारी चीज़ें मैंने discuss कर दिया तो यह topic complete होता है fat and protein देखिए मेरे दो courses हैं अगर जो लोग join करना चाहते हैं वो join कर सकते हैं reasoning course जो आपको CGL, CPO, CHS, MTS या आप RRB, NTPC की preparation कर रहे हैं इस सारे exam को cover कर देगा इसमें आपको 100 plus video lectures मिलेंगे verbal and nonverbal दोनों section मिलेगा PDF notes भी मिलेगा और PDF practice question भी मिलेंगे और यह course क्या है bilingual यानि Hindi और English जैसे आप अभी देख रहे हो CM आपको यहाँ पर मिलेगा और जो general science running course है जो लोगों को मैंने बताया था कि last में मैं बताऊंगा कैसे join करना है इस course की fee है 499 reasoning course की fee है 399 पर आप lifetime तक यूज कर सकते हो उसी तरह से general science course की fee है 499 आप lifetime तो यूज कर सकते हैं इसमें 1500 प्लस video lectures में course complete होगा physics, chemistry and biology तीनों topics आपको concept wise कराया जा रहे हैं उसके बाद आपको PDF practice question भी दिया जा रहा है and as well as PDF notes भी मिल रहे हैं और यह भी course क्या है filing wall है तो अब बात आती है कैसे join करोगे आपने course के बारे में तो जान लिए आप join कैसे करोगे तो आपके पास 3-4 option में दे रखा हूँ उसके तरूँ आप pay कर सकते हो patium apps के तरूँ पे कर सकते हो यह मेरा patium apps number given है जिस भी course के लिए आपको Google pay apps के तरूँ पे कर सकते हो यह मेरा Google pay app number दिया गया है phone pay apps के तरूँ पे कर सकते हो यह मेरा phone pay apps number दिया गया है अगर आप account number के तरूँ पे करना चाहते हो तो यहाँ पे मेरा account number दिया गया है already अब बात आती है आपने pay तो course कर दी आपको course कैसे मिलेगा तो आपको इस दिये गए WhatsApp नंबर पे आपको क्या करना होगा उस पेसलिट की जो आपने पेकिया या स्क्रीन सूट या पिक्स आपको इस दिये गए WhatsApp नंबर पे सेंड करना होगा उसके बाद मैं आपको लिंक प्रोवाइड करूँगा जिस भी course के लिए आपने access किया होगा आप उस course को access करना start कर दोगे ठीक है वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को जरूर like कीजिएगा Thank you, bye bye, मिलते हम next part Thank you